Hi, welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करते हैं। तो इसमें बोला है verify that minus of minus x is equal to x for first x is equal to eleven upon fifteen and for second x is equal to minus thirteen upon seventeen. तो वेरीफाई करने का मतलब क्या होता है? What is the meaning of verify? Verify का मतलब होता है कि एस्टेब्लिश the truth of, मतलब कि ये जो सच्चाई है, मतलब इसको जो है एस्टेब्लिश करिए, स्थापित करिए कि ये सच में है। मतलब minus of minus x equal to x होता है, इसको हमें क्या करना है, एस्टेब्लिश करना है, ट्रूथ बताना है, इसको वेरीफाई करना है, इसीलिए ठीक है। वेरिफिकेशन का मतलब यही होता है। तो हम x equal to eleven और फिफ्टीन के लिए करेंगे पहले, उसके बाद सेकंड इसको करेंगे, ठीक है। तो पहला स्टार्ट करते हैं। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि we know that, इसको स्टार्टिंग कर रहे हैं हम, ठीक है। तो we know that we know that the additive inverse of additive inverse of additive inverse of eleven upon fifteen is uh, minus of uh, eleven upon fifteen, ठीक है। पास निगेटिव ले लेते हैं, that is additive inverse. तो यदि ये एडिटिव इनवर्स है, मतलब इलेवन और फिफ्टीन का जो है माइनस इलेवन और फिफ्टीन जो है एडिटिव इनवर्स है, it implies हम लिख सकते हैं eleven upon fifteen plus in bracket minus eleven upon fifteen, right, is equal to zero, है कि नहीं। मतलब यदि इलेवन इलेवन अपन फिफ्टीन का जो है माइनस इलेवन अपन फिफ्टीन यदि एडिटिव इनवर्स है, इनका इनका जो सम होगा वो जीरो होगा, राइट। तो it implies, देखिए यहाँ पर देख सकते हैं हम ये, अब इसको जो हम इधर रखेंगे इलेवन अपन फिफ्टीन को हम इधर रहने देते हैं, और ये जो माइनस इलेवन और फिफ्टीन है इसको हम ट्रांसपोज कर देते हैं राइट हैंड साइड में, ठीक है। तो होगा क्या, ये जो पॉजिटिव साइन है यहाँ पर वो निगेटिव हो जाएगा इधर जाने पे, है ना। राइट हैंड साइड में ट्रांसपोज होगा तो क्या होगा, निगेटिव हो जाएगा। तो minus of minus eleven upon fifteen हो जाएगा, है कि नहीं। यदि ऐसा होगा तो हम यहाँ पर अब रिप्लेस कर देंगे इलेवन अपन फिफ्टीन। देखिए इलेवन फिफ्टीन किसके बराबर है, एक्स के बराबर है, है कि नहीं। तो x is equal to eleven upon fifteen जो है यहाँ पर पुट कर देंगे, तो यहाँ मिलेगा x is equal to minus of minus, ये भी क्या है, इलेवन और फिफ्टीन क्या है, ये यहाँ से यहाँ तक, ये आप जानते हो कितना है, इलेवन अपन फिफ्टीन है, तो ये सॉरी x है। देखिए x is equal to आ गया माइनस ऑफ माइनस एक्स, ठीक है। तो hence verified, right. चलते हैं सेकंड करते हैं यहाँ पर। तो इसका भी जो इनिशिएशन है वैसे ही करेंगे हम। We know that we know that the additive inverse of additive inverse of additive inverse of minus thirteen upon seventeen is minus of minus thirteen upon seventeen। ये याद रखिए। अब हमेशा जब इसमें जब वेरीफाई करेंगे आप, तो आप ऐसे लिखेंगे तभी आप वेरीफाई कर पाएंगे, ठीक है। माइनस थर्टीन अपन सेवनटीन का जो एडिटिव इनवर्स होगा वो होगा minus of minus seventeen upon thirty thirteen upon seventeen, right. It implies हम क्या करेंगे, इन दोनों को यदि ऐड करेंगे तो रिजल्ट जो है क्या आएगा, जीरो आएगा। Minus thirteen upon seventeen plus ये पूरा, तो प्लस ये पूरा कंप्लीट इसमें ऐड करना है तो हमें बिग ब्रैकेट लगाना पड़ेगा, राइट, और minus of minus thirteen upon seventeen का यूज करना होगा, राइट। इतना is equal to क्या होगा, जीरो होगा, है कि नहीं। मैंने क्या किया है, इसको और इस दोनों को क्या किया है, ऐड किया यहाँ पर, तो जीरो आ रहा है। अब करना क्या है कि हमें इसको ट्रांसपोज करना है राइट हैंड साइड में, क्या मिलेगा, minus thirteen upon seventeen is equal to, देखिए ये पॉजिटिव जो है निगेटिव हो जाएगा बस, तो माइनस हो जाएगा, और जो इस बड़े ब्रैकेट के अंदर जितनी भी क्वांटिटी है वो वैसे ही रहेगी, minus of minus thirteen upon seventeen, right. तो ये हमारा हो गया। अब ध्यान दीजिए, हम रिप्लेस कर देंगे। अब x की जो वैल्यू है कितना है, माइनस थर्टीन अपान सेवनटीन, तो यहाँ पर x आ जाएगा। तो replacing value we get x is equal to, ये माइनस तो रहेगा ही और ये भी माइनस रहेगा, तो हम अब ये वाला ब्रैकेट लगा सकते हैं, this bracket and minus of, ये कितना है, ये भी x है, देख लीजिए, तो यहाँ पर लिख सकते हैं अब x, तो x is equal to minus of minus x, right. तो हम लोग यहाँ भी वेरीफाई कर दिए, तो लिख सकते हैं कि hence verified. Thank you so much for watching. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन में।